Hello friends, welcome back to my channel. तो आज मैं बना रही हूँ बैंगन की इतनी स्पाइसी सी सब्ज़ी कि खाकर तो मज़ा ही आने वाला है। तो ऑयल में सबसे पहले डालेंगे हम जीरा और हींग, और मैंने जो ऑयल है उसकी क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा लेनी पड़ती है क्योंकि बैंगन में थोड़े स्पाइसी बनाते हैं और थोड़ा ऑयली बनाते हैं, तभी टेस्टी लगते हैं, तभी उनका रियल स्वाद आता है। तो ऑयल में मैंने डाल दिया है जीरा, हींग, और उसके बाद मैंने डाला है एक मीडियम साइज़ का प्याज, तीन से चार हरी मिर्च, लहसुन और आधा इंच अदरक का टुकड़ा। सभी को अच्छे से मिक्स करके हल्का सा दो मिनट के लिए फ्राई करेंगे लो टू मीडियम फ्लेम पर। फिर मैंने लिए हैं दो देसी टमाटर। अगर आप baigan ki sabji बना रहे हैं तो उसमें देसी टमाटर डालिए, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तीन चम्मच मैंने लाल मिर्च पाउडर डाला है, आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाला है, स्वाद अनुसार नमक, दो चम्मच धनिया पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला। ये सभी चीज़ें जिस तरीके से मैंने क्वांटिटी में बताई है, यदि आप उस प्रकार से डालेंगे तो रियल में आपके बैंगन बहुत ही टेस्टी से बन के रेडी होंगे। ग्रेवी को पकने दीजिए। और जो बैंगन है वो मैंने ढाई सौ ग्राम लिए हैं, बहुत ज़्यादा बैंगन नहीं है, और एक उसमें आलू काट के डाल दिया है। तो ये देखिए ग्रेवी अच्छे से पक रही है। जब ऑयल सेपरेट हो जाए, हमको लो मतलब फ्लेम पर दो से तीन मिनट पकाना ही पकाना है ताकि अच्छे से जो मसाला है सब कुछ अच्छे से पक जाए। फिर हम जो बैंगन हमने काट के रखे थे वो डाल देंगे। और बैंगन को आप अगर मसाला पक जाए उसके बाद काटना चाहें तो, या फिर जब काट रहे हो तो पानी में डाल दीजिए ताकि उन वो काले नहीं पड़ेंगे, क्योंकि वो हवा से रिएक्शन कर देते हैं। तो ये देखिए सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद ही आपको कलर का एक अंदाज़ा हो जाता है कि कितने अच्छे से कलर आ रहा है। और अगर आप चाहें कि आप बहुत तीखा नहीं खाना चाह रहे हैं और ओनली कलर्स होना चाहिए रेड, तो आप कलर वाली मिर्च डालिए। बट जो बैंगन का स्वाद होता है अगर वो तीखा लगे, तीखे के बैंगन बनाए जाएं तो ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो सभी को अच्छे से मैंने मिक्स कर दिया है और बहुत बेसिक से मसाले हैं, कोई बहुत ज़्यादा तामझाम नहीं है। और यदि आपको रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो ये देखिए सभी को अच्छे से मिक्स कर दिया है। लो टू मीडियम फ्लेम पर फ्लेम रखनी है और ढक देंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स फाइनल लुक, कितने स्पाइसी से, कितने तीखे से, कितने टेस्टी से बैंगन बन के रेडी हो, हुए हैं। और आप इन्हें रोटी, पराठा, नान, पूड़ी वगैरह किसी के साथ भी खा सकते हैं। और आप देखिए इनका टेक्सचर कुछ इस तरीके से ग्रेवी जैसा हो जाता है। तो यदि आज का वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।